राष्टवादी कॉंग्रेस के अध्यक शरत पवार के मुंबई स्थित घर पर HD कर्मचारियों द्वारा किये गए हमले के बाद अब गोंधिया जिले में भी इसका असर दिखना शुरू हो गया है गोंधिया जिला राष्टवादी कॉंग्रेस के और से शहर के गांधी प्रतिमा चौक में घर्टना का निश्यत करते हुए आंदुलन किया गया हमारे देश के नेता अधरनी सरत पौर साप के घर पे जो हमला हुआ है जिसके लिए पूरे महराष्ट के सरमसार करने वाली जो घटना हुई है इसका हम आदरनी प्रफुल भाई पटेल आदरनी जैन सापर पूर राष्टवादी की ओर से गोर इसका विरोत प्रदर्शन करते हैं और निशेत करते हैं आने वाले भविस्य में ऐसी कोई भी महराष्ट में कारवाई ना हो ऐसी कोई क्रिया ना हो और जिन लोगों ने एक क्रिया ऐसी कारवाई की है उनके उपर उचित कारवाई हो इसी मांग के साथ हम पूरे महराष्ट में राष्टवादी कॉंग्रेस हो यह कॉंग्रेस के मारपत से इसके विरोत दर आजकर हमलावरों पर कठोर कारवाई की मांग जिला राष्टरवादी कॉंग्रेस के ओसे की गई है। इस आंदोलन में सैक्रोर राष्टरवादी कॉंग्रेस के नेता शामिल हुए थे। तो भंडारा जिले में भी राष्ट्रवादी कॉंग्रेस ने आंदोलन्द कर निशेद वेक्त किया है। तो भंडारा जिले में भी राष्ट्रवादी कॉंग्रेस निशेद करते। तो भंडारा जिले में भी राष्ट्रवादी कॉंग्रेस ने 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 राष्ट्रवादी कॉंग्रेस